आल इंडिया मजलिसे इतिहादूल मुशलमीन यानी AIMIM सुप्रीमो असदुदीन वैसी ने बाबरी मस्जिद को लेकर ऐसा बयान दे दिया जिससे नया विवात पैदा हो गया वैसी ने कहा कि बाबरी मस्जिद के बदले आयुध्या के धनिपूर गाओं की पाँच एकर जमीन पर जो मस्जिद बन रही है अगर वहाँ कोई मुसलमान नमाज पढ़ता है तो वह हराम मानी जाएगी वैसी ने कहा कि ऐसी मस्जिद में नमाज पढ़ना और चंदा देना दोनों ही हराम है वैसी करनाटक के भिदर में आयोजित करिकरम सेव कॉंसिटूशन सेव इंडिया करिकरम में बोल है थे उन्होंने कहा कि जो बाबरी मस्जिद के बदले पांच एकर जमीन पर मस्जिद बनवा रहे हैं हकीकत में मस्जिद नहीं बलकि मस्जिद जीरार है ऐसी मस्जिद में नमाज पढ़ना हराम है